अगर आपको भी एकदम कम मेनत में रेशेदार गाजर का हल्वा बनाना है तो पूरी रेसिपी देखिए हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टो सीमा स्मार्ट किचेन आज हम बनाएंगे गाजर का हल्वा आप कहेंगे इसमें नया क्या है? नया ये है कि ना तो हम इसे ग्रेट करेंगे ना ही ग्राइंड करेंगे चलिए देखते हैं इसे जटपट कैसे बनाते हैं? इस गाजर के हल्वे के लिए हमें मोटी रेशेदार गाजर लेनी है देखिए गाजर इस तरह की होनी चाहिए गाजर के उपर के रेशे को छील लीजे दो लीजे और कूकर में इतने बड़े बड़े टुकडे करके गाजर को डाल लीजे कट करके देखिए कितने बड़े बड़े डालना है एकदम बारेक टुकडे नहीं करना है गाजर के पीसे इतने बड़े ही होने चाहिए अब इसमें one fourth cup पानी डाल दीजिए one fourth cup पानी डालने के बाद cooker को बं कीजिए गैस पे चड़ा दीजिए पहले high flame पे एक सीटी होने दीजिए उसके बाद flame को medium कर दीजिए और 2 सीटी और होने दीजे मिंस 3 सीटी होने देना है उसके बाद फ्लेम बंद कर देना है और कूकर को अपने आप ठंडा होने देना है कूकर की स्टीम अपने आप खत्म हो जाने के बाद में कूकर को खोलिए और गाजर को डाल दीजे कढ़ाई में जिस कढ़ाई में आपको बनाना है उसी कड़ाई में डाल दीजिए अब इस कड़ाई को चड़ा दीजिए गैस पे लो फ्लेम पे साथ ही मैशर लीजिए पुटेटो मैशर है ये और इससे इस तरह से मैश कर लीजिए बहुत ज्यादा मैश नहीं करना है गाजर रेशेदार है तो अपने आप ये ग्र ग्रेट किया है तो उसे लगेगा ही कि इसे ग्रेट किया है जबकि हमने इसे ग्रेट नहीं किया है पूरी गाजर मैश हो जाने के बाद फ्लेम को मीडियम टू हाय कर दीजिए लगातार चलाते हुए इसका पानी जो एक्स्ट्रा है इसमें उसको सुखा लीजिए उसके बा भूम जाने के बाद इसमें घर की दूद की मलाई डाल दीजyczे। दूद को करने के बाद जब धंडा होता है उसके उपर एक जो दोटी सी लेयर आती है उसे ही मलाई कहते हैं यह मेरी दो दिन की मलाई है लगबक एक कप से द्याह कम होगी इसे mix कर लेंगे और डाल देंगे आपके पास जितनी भी मलाई है एक कप, आधा कप इसमें डाल देना है कोई जरूरी नहीं है कि आपके पास इतनी ही मलाई होने चाहिए थोड़ी कम या जादा डाल सकते है मलाई डालने के बाद फिर से flame को हाई कर देना है और अच्छा चाहते हैं तो इसमें 8-10 केसर के thread भी डाल दीजे कुक होते होते गाजर की हलवे का केसर के साथ और भी अच्छा color आता है इस समय ध्यान से चलाएं क्योंकि ये बहुत ज़्यादा उड़ता है किसी बड़े डंडी वाले चमच को ही लीजे और उससे ही चलाईए जब इतना दूद रिड्यूस हो जाए तब इसमें डाल दीजे चीनी चीनी आप थोड़ी सी कम या ज़्यादा डाल सकते हैं अपने टेस्ट के अनुसार किसी भी हलवे में चीनी आखरी में ही डालनी चाहिए चीनी डालने के बाद फिर से इसमें एक बार थोड़ा सा पानी दिखने लगेगा फ्लेम को आप मीडियम टू हाई करते हुए लगातार चलाते हुए बीच बीच में चलाना है लगातार चलाने का मतलब है कि नीचे चिपकने नहीं देना है चलने नहीं देना है चलाते हुए थोड़ा सा ड्राय कर लेना है जितना आपको गाजर का हलवा ड्राय चाहिए उतना कर लीजे उसके बाद डाल देंगे ड्राय फ्रूट ड्राय फ्रूट आप भून के भी डाल सकते हैं और बिना भूने भी डाल सकते हैं मैं यापे बीच में थोड़ी सी जगह बना रही हूँ और इसमें डाल रही हूँ 1 टी स्पून घी और इसमें ही डाल देंगे पहले कटे हुए बादाम 15 से 20 सेकेंड बाद डाल देंगे कटे हुए काजू और उसके बाद डाल देंगे कटे हुए पिस्ते आप चाहे तो वैसे भी डाल सकते हैं या फिर पहले भी फ्राय करके इसमें डाल सकते हैं ड्राय फ्रूट्स टालने के बाद एक से देड़ मिनट और भून लीजे अगर गाजर का हलवा इदर उदर चिपक रहा है तो उसे भी साथ में निकालते जाना है और लास्ट में डाल देना है इलाइची प बनता है और कमेंट करके बताईए ये रेसिपी आपको कैसे लगी फ्रेंट्स और फैमली के साथ इस आसान रेसिपी को शेयर करना ना भूलें और अगर आपने इस चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है निव अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब कीजिए साथ ही बेल बटन पर प्रेस कीजिए मिलते हैं एक निव रेसिपी के साथ थैंक्स पर वाचिंग बाबाई